हाय फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं Heron's formula to find area. सबसे पहले हम पैरामीटर की बात करते हैं। तो पैरामीटर क्या होता है, जो आउटसाइड की बाउंड्री होती है वो कितना उसका लेंथ है, बाउंड्री कितने सेंटीमीटर है, कितना मीटर है, उसका मेजरमेंट जो हम निकालते हैं उसे बोलते हैं perimeter. It is the outside boundary of any closed shape. To find perimeter, we need to add all the side of the given shape. अब यहाँ पे आ-, आपके सामने एक रेक्टेंगल अगर दिया हुआ है जिसकी लेंथ है 7 सेंटीमीटर और विड्थ है 3 सेंटीमीटर, तो हम इसके पैरामीटर की बात करते हैं तो इसकी चारों साइड्स ऐड, ऐड होगी, सामने सामने वाली 3 3 सेम सेम और ऊपर और नीचे वाली सेम सेम 7 7। जब इसका पैरामीटर निकालेंगे तो हम क्या करेंगे, 7 प्लस 3 प्लस 7 प्लस 3। जब इन चारों को ऐड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, रेक्टेंगल का पैरामीटर 20 सेंटीमीटर। क्लियर, मतलब बाउंड्री जितनी भी है चारों तरफ की वो होती है। लाइक हम सर्कल की भी बात करते हैं तो उसका पैरामीटर क्या होती है, सर्क्यूमफ्रेंस उसका 2 पाई आर जो हम निकालते हैं, सर्कल हमने पढ़ रखा है, वैसे ही पैरामीटर यही होगा, साइड की जो बाउंड्री होगी उसका पैरामीटर या मेजरमेंट। ठीक है, क्लियर। चलो अब हम देखते हैं area. Area of any closed figure is the surface enclosed by the perimeter, it its unit is square of the unit of the length. देखो यहाँ पर जैसे हमने ये लिया है शेप, तो इस शेप का पैरामीटर तो ये हो गया बाहर वाला ये वाला, लेकिन इस पैरामीटर ने जितना सरफेस एरिया कवर कर रखा है यानी कि ये अंदर वाला, ये इसका क्या हो जाएगा, एरिया हो जाएगा, अंदर वाला जो भी इसने कवर कर रखा है ये क्या हो जाएगा, ये ना एरिया, ये वाला पार्ट। तो हम जब एरिया फाइंड करेंगे तो एरिया ऑफ ट्रायंगल की जब हम बात करते हैं तो उसका जनरल फॉर्मूला होता है 1/2 इंटू बेस इंटू हाइट। ठीक है, area of a right angle triangle की बात करते हैं तो अगर राइट एंगल ट्रायंगल की बात करूं जो कि यहाँ पर क्या है, राइट एंगल्ड है, जैसे मैं ए बी सी इस ट्रायंगल की बात करती हूँ जो कि बी, बी पर क्या है, राइट एंगल्ड है, जहां पर बी सी है 3 सेंटीमीटर, ए बी है 4 सेंटीमीटर एंड ए सी है 5 सेंटीमीटर। तो जब हम एरिया ऑफ ट्रायंगल के लिए हमने फॉर्मूला जो यूज किया है 1/2 इंटू बेस इंटू हाइट, जब हम राइट एंगल ट्रायंगल लेते हैं तो उसका बेस, उसकी हाइट क्या हो जाएगी, जहां पर वो क्या है राइट एंगल्ड है, वहां की जो एडजेसेंट दोनों साइड्स होंगी वही दोनों क्या होगी, एक बेस और एक हाइट हो जाएगी। तो जब हम इस ट्रायंगल की बात करते हैं तो क्या हो जाएगा, 1/2 इंटू 3 इंटू 4, ये वाला, ये दोनों एडजेसेंट साइड जहाँ पे 90 डिग्री है, तो यही बेस और हाइट हो जाएगी। तो 1/2 इंटू 3 इंटू 4 करने पर 2 टू ज़ा 4 एंड 3 टू ज़ा 6, 6 सेंटीमीटर स्क्वायर हमें क्या मिलेगा, एरिया मिलेगा। ठीक है, तो यही यहाँ लिखा हुआ है, if you have to find the area of a right angle triangle then we can use the above formula directly by taking the two sides having the right angle, one as the base and one as the height. तो मतलब 4 और 3 में से एक बेस होगा और एक हाइट होगी जहां पर ये राइट एंगल होंगे। अगर हम 4 को क्या करूं, मैं 4 को बेस ले लूँ और 3 को हाइट ले लूँ तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर मैं इस ट्रायंगल को ऐसे घुमा दूं तो 4 यहाँ आ जाएगा, 3 यहाँ आ जाएगा, यहाँ पे राइट एंगल तो था ही, और ये 5। अगर मैंने इसको ऐसे घुमा दिया तो मतलब क्या हो गया, ए इधर आ गया, बी इधर आ गया, सी इधर आ गया, घूम गया है ट्रायंगल। तो इसको मैं बेस ले लूं और इसको हाइट ले लूँ तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और अभी हमने इसको हाइट लिया था और इसको बेस लिया था। कहने का मतलब जहाँ पर ये राइट एंगल है वहाँ पर एडजेसेंट जो दोनों साइड्स होंगी उनमें से एक बेस होगा और एक हाइट होगी। तो हमें सिर्फ क्या करना है, वन बाय टू इंटू वो दोनों साइड्स का क्या करना है, मल्टीप्लाई कर देना है लेंथ को। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, area of right angle triangle. Clear. आगे देखते हैं हम area of equilateral triangle. Equilateral triangle की बात करूं मतलब तीनों साइड सेम है, तीनों साइड सेम है। अब इसकी हाइट की अगर मैं बात करूं तो हाइट कैसे निकालूंगी, तो हाइट ऐसे करेंगे कि किसी भी एक वर्टेक्स से मैं क्या करूंगी, सामने वाली साइड पर मैंने एक परपेंडिकुलर डाल दिया, तो ये जो परपेंडिकुलर डाला मतलब ये 90 डिग्री, और यही चीज हमारी क्या होगी, हाइट होगी इस ट्रायंगल की। ठीक है, अब इस हाइट को मुझे फाइंड करना है। सबसे पहले यहाँ जो लिखा हुआ है वो देख लो। If all the three sides are equal, मतलब इक्विलेटरल ट्रायंगल है, then it is said to be an equilateral triangle, ये हम सबको पता है। In the equilateral triangle first we need to find the height by making the median of the triangle. तो हमने ये मीडियन बनाया और ये क्या है, हमारी हाइट है जो मैंने बताई। Here the equilateral triangle has three sides that is 10 centimetre. मैंने यहाँ पे तीनों साइड जो ली है वो 10 सेंटीमीटर की ली है। क्लियर। तो if we take the mid point of BC, BC का मिड पॉइंट यानी कि ये डी ले लिया मैंने यहाँ पे, ठीक है, BC, then it will divide the triangle into two right angle triangle. दिख रहा है ये हाइट हो गई और ये right angle triangle A B D and A D C, ये दोनों राइट एंगल ट्रायंगल है। Now we can use the Pythagoras theorem to find the height of a triangle. अब हमें इसकी हाइट फाइंड करनी है तो हम क्या करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम लगाएँ। अगर मैं ए बी डी में लगाऊं तो क्या हो जाएगा, ए बी का स्क्वायर यानी कि हाइपोटेनियस का square is equals to base square plus perpendicular का स्क्वायर। तो क्या हो जाएगा, ए बी का square is equals to A D का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर। ये रहा हमारा पाइथागोरस थ्योरम। तो हमारे पास ये हाइपोटेनियस है 10 का स्क्वायर, ए डी हमें फाइंड करना है हाइट, और ये क्या है बेस, जब इसने इसको बाइसेक्ट किया तो ये फाइव फाइव हो जाएंगे दोनों 10 का, ठीक है, तो यहाँ पे 5 का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। तो अब ये 5 का स्क्वायर उधर जाएगा तो 10 का स्क्वायर माइनस 5 स्क्वायर हो जाएगा ए डी का स्क्वायर, 10 का स्क्वायर 100 एंड 5 का स्क्वायर 25, तो 100 माइनस 25 75। और जब मुझे ए डी फाइंड करना है तो मुझे रूट ऑफ 75 करना है, यानी कि रूट ऑफ 75 मतलब 25 इंटू थ्री, और 25 तो 5 का रूट होता है तो 5 बार आ जाएगा और अंडर रूट में सिर्फ 3 रहेगा, तो 5 रूट थ्री हमें क्या मिलेगा, सेंटीमीटर ए डी की लेंथ, मतलब हाइट इक्वल टू हाइट जो हमें एच निकालनी थी, हाइट मिल गई। तो अब इस ट्रायंगल का एरिया हम इजीली फाइंड कर सकते हैं। Area one by two into base into height होगा हमारा। यहाँ पर बेस हमारा क्या है इस ट्रायंगल का, इस पूरे राइट एंगल ट्रायंगल नहीं, हमें इस पूरे ट्रायंगल ए बी सी का एरिया निकालना है, तो इसका बेस क्या है, बी सी बेस, ठीक है, तो ये 10 सेंटीमीटर है तो बेस की जगह मैंने 10 लिख दिया और हाइट अभी हमने फाइंड करी है फाइव रूट थ्री, तो मैंने फाइव रूट थ्री यहाँ पे लिख दिया। तो ये हो जाएगा टू फाइव ज़ा टेन एंड फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो twenty five root three centimetre square ये हमारा आंसर हो जाएगा एक इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया फाइंड करने का। क्लियर? अब इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया कैसे फाइंड करना है? जनरली अगर हाइट निकालनी है हमें, जनरली फॉर्मूला ये होता है one by two into base into height. तो हमें बेस तो वैसे दिख जाता है ट्रायंगल में, वन बाई टू हमें लगाना है उसके साथ, और हाइट जो होती है हमें ट्रायंगल में फाइंड करनी होती है। किसी किसी ट्रायंगल में फाइंड हो जाती है इजीली, किसी किसी में नहीं होती है। तो जहां तक पॉसिबल है हाइट फाइंड कर पा रहे हैं वहां तक तो हम देख रहे हैं, और जब हम किसी ट्रायंगल में हाइट फाइंड नहीं कर पाएंगे तो उसके लिए हम पर्टिकुलर फॉर्मूला हम यूज करेंगे, Herons Formula, जिसकी बात हम आगे करने वाले हैं। ठीक है, सबसे पहले हम एक ट्रायंगल और देख लेते हैं, area of isosceles triangle. Isosceles triangle means क्या हो गया कि दो, जो इसकी दो साइड्स हैं वो सेम है, जैसे ये एट एट यहाँ पे सेम है और बेस जो है फोर सेंटीमीटर है। अब मुझे इस ट्रायंगल का क्या करना है, एरिया फाइंड करना है। वैसे ही मैंने ये परपेंडिकुलर लिया, ये हाइट एच मुझे फाइंड करनी है, वैसे ही ए बी सी और ये डी, तो मुझे ए बी डी ट्रायंगल मैंने लिया है, ट्रायंगल ए बी डी में पाइथागोरस थ्योरम से, पाइथागोरस थ्योरम मैंने लगाई तो क्या हो जाएगा, ए बी का square is equal to A D का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर। ए डी यानी कि हाइट जो हमें निकालनी है प्लस बी डी क्या है, फोर का आधा यानी कि टू टू हो जाएगा यहाँ पे, तो ये क्या हो जाएगा टू का square equal to A B का स्क्वायर यानी कि एट का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा sixty four minus two two ज़ा four equal to H square, तो ये हो जाएगा sixty equal to H square. This implies H equal to under root of sixty यानी कि सिक्स इंटू टेन और थ्री टू ज़ा सिक्स एंड टेन को फाइव टू ज़ा टेन, तो अंदर कितना आ जाएगा टू बाहर और फिफ्टीन, टू रूट फिफ्टीन। ये हमारा क्या हो गई, हाइट हो गई जो हमें चाहिए थी। अब हाइट तो आ गई, अब इसका एरिया निकालना है तो area of triangle A B C पूरा है, तो one by two into base into height, one by two into base into height. तो अपना बेस कितना है, बेस तो पूरा का पूरा फोर है इस ए बी सी का, फोर है, तो one by two into base मैंने लिखा फोर, और हाइट जब मैंने अभी फाइंड करी है टू रूट फिफ्टीन, टू से टू कैंसिल, तो मुझे मिला फोर रूट फिफ्टीन। ये क्या हो गया, इसका आंसर हो गया area of triangle A B C. Clear? अब हम बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में कि किसी ट्रायंगल का हम अगर हाइट फाइंड ना कर पाए तो ऐसे ट्रायंगल का हम एरिया कैसे फाइंड करें, तो उसको हम देखने वाले हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.